दोस्तों, आपका स्वागत है पाइथन वीडियो सीरीज में। ये सीरीज मैंने बनाई है उन लोगों के लिए जिनका कोडिंग का कोई बैकग्राउंड नहीं है, जिन्होंने ज़िंदगी में कभी कोडिंग नहीं की है। मैं उनको भी पाइथन सिखाने वाला हूं। जी हाँ, तो पाइथन सीखे क्यों? देखो भाई, आजकल हर जगह पाइथन इस्तेमाल हो रही है। मतलब machine learning, artificial intelligence, server side scripting, applications बनाने में, you know, Linux पे भी पाइथन चल रही है। तो हर जगह पाइथन है, छोटे से छोटे कंप्यूटर में, बड़े से बड़े कंप्यूटर में, Amazon, Google, Facebook, you name it, हर जगह। इवन रोबोट्स बनाने, और अगर आपको आयरन मैन का सूट भी बनाना है ना, तो भी आपको पाइथन आनी चाहिए दोस्तों। कॉलेज वगैरह में पढ़ते हैं तो भी पाइथन आनी चाहिए। तो बहुत इंपॉर्टेंट लैंग्वेज है और सरप्राइजिंगली इसको सीखना बहुत आसान है और ये सिंपल इंग्लिश लैंग्वेज में लिखी जाती है। मतलब बाकी लैंग्वेजेस से कंपेयर करें तो बहुत ईजी है। 1991 में बनी थी ये, और अभी इसका जो पॉपुलर अभी वर्जन जो चल रहा है वो 3 समथिंग चल रहा है। सो, उसी के ऊपर आज हम काम करने वाले हैं और मैं आपको सिखाऊंगा कैसे सेटअप करना है और कैसे आप पाइथन में कोड कर सकते हैं। बहुत आसान होने वाला है गाइस, बहुत ज़्यादा आसान बनाऊंगा मैं, इसलिए बहुत डिटेलिंग में चलूंगा, बिगिनर्स को लेके चलूंगा। सो पाइथन में कोड करने के लिए क्या करना होता है, सबसे पहले हम गूगल क्रोम खोल लेते हैं और यहाँ पर हम अपना पूरा सेटअप कर लेते हैं जो हमें कोडिंग के लिए इस्तेमाल में लाएंगे हम जिसको, ठीक है। तो यहाँ पर हम पहले पाइथन को डाउनलोड कर लेंगे। तो यहाँ पर आप लिखिए डाउनलोड पाइथन, एंटर कर दीजिए। Python dot O R G downloads आएगा पहला। इस पर आप ये जो डाउनलोड पाइथन है 3.10.4 को, इसको डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। अब हमें I D E की ज़रूरत होगी जिस पे हम अपने कोड को लिखेंगे, और यहाँ पर हम इस्तेमाल कर रहे हैं पाईचार्म। तो हम लिखेंगे डाउनलोड पाईचार्म। पाईचार्म खोलने के बाद यहाँ पर आप लिखने के बाद आपको पहला रिजल्ट मिलेगा डाउनलोड पाईचार्म, जो कि जेटब्रेन्स डॉट कॉम का रिजल्ट होगा। इस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आपको पाईचार्म के दो वर्जन मिलेंगे। पहला प्रोफेशनल, जो कि पैसे वैसे देके चलता है शायद, पर फ्री तो ये ट्रायल देते, बट हम इसको इस्तेमाल नहीं करेंगे। हम इस्तेमाल करेंगे इनका कम्युनिटी वर्जन। तो इनको हम डाउनलोड कर लेंगे। इसके बाद आप इसको भी इंस्टॉल कर लीजिए। नॉर्मल जैसे भी सॉफ्टवेयर को आप इंस्टॉल करते हैं, आपको बेसिक कंप्यूटर चलाना तो आता ही होगा। ये मैं समझ के चल रहा हूँ कि आपको बेसिक कंप्यूटर चलाना आता है, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे पास क्या है, अब हमारे पास पाईचार्म आ गया। अब हम इसे खोल लेंगे सिंपली, ठीक है। ये कम्युनिटी एडिशन है, खुल गया। यहाँ पर पहले से एक प्रोजेक्ट बना हुआ है, बट मैं आपको एक नया प्रोजेक्ट बना के दिखाऊंगा। आप जब खोलेंगे पहली बार तो आपके पास भी ये नया प्रोजेक्ट बनाने का ऑप्शन होगा। तो यहाँ पर हम न्यू प्रोजेक्ट बनाएंगे। हम इस नए प्रोजेक्ट का कुछ भी नाम लिख सकते हैं। मैं यहाँ पर लिखूंगा अभिषेक, ठीक है, क्योंकि मेरा नाम अभिषेक है। आप माय फर्स्ट प्रोजेक्ट या कुछ भी लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है create a main P Y welcome script, मतलब आप चाहें तो पहले से ऑटोमेटिकली इसमें एक स्क्रिप्ट बन जाएगी, बट हम इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे। यहाँ चाहें तो आप कर सकते हैं, तो पहले से एक पाइथन फाइल बन जाएगी, बट हम नहीं चाहते, हम खुद से बनाएंगे। सो आप इसे क्रिएट कर दीजिए, न्यू विंडो कर दीजिए, नई विंडो में खुल जाएगा, अच्छी बात है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में अभिषेक नाम का प्रोजेक्ट बन चुका है, लेकिन यहाँ पर कोई पाइथन की फाइल या कुछ पाइथन नज़र नहीं आ रहा। मतलब हम लिखें तो लिखें कहाँ, यहाँ तो कोई लिखने की भी ज़रूरत नहीं आ रही। तो हमें करना क्या है कि हमें फाइल में जाना है और न्यू फाइल पे करना है और पाइथन फाइल बनानी है। इस पाइथन फाइल का नाम हम कुछ भी लिख सकते हैं। मैं यहाँ पर लिखूंगा मेन, ठीक है, और एंटर मार दूंगा। तो यहाँ पर मेन डॉट पी वाई नाम की एक पाइथन फाइल बन जाएगी, जो कि हमारी पहली पाइथन की फाइल है। जो पाइथन फाइल होती है उसका एक्सटेंशन पी वाई होता है। जैसे आप गाना वाना डाउनलोड करते हैं तो उसका एक्सटेंशन डॉट एम पी थ्री होता है ना। जो आपकी इमेज होती है वो जे पी जी में होती है, जो वीडियो होती है वो एम पी फोर में होती है। ऐसे ही जो पाइथन स्क्रिप्ट होती है, जो पाइथन फाइल होती है वो पी वाई में होती है, जिसे आप सेव वगैरह भी कर सकते हो। जब कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखी जाती है तो सबसे पहली चीज़ सिखाई जाती है हेलो वर्ल्ड, मतलब हेलो वर्ल्ड, अ, लिखना। और आज मैं वही आपको बताने वाला हूँ। सो पाइथन में आपको अगर कोई चीज़ लिखवानी है तो आप कैसे लिखवाओगे वो मैं आपको दिखाता हूँ। चलो ठीक है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे प्रिंट, ठीक है, ऐसे इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं पैरेंथेसिस, ठीक है। अब मैं वैसे नॉर्मल टेक्निकल लैंग्वेज यूज़ नहीं करने वाला हूँ, बट फिर भी तो यहाँ पर हम इसको इसके अंदर देंगे, हेलो वर्ल्ड, ठीक है। अब इसको हम रन करेंगे। रन करने के लिए क्या करना होता है, जैसे आप रन पे जा सकते हैं, रन कर सकते हैं, रन, ठीक है, मेन, इसको रन करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर हेलो वर्ल्ड रन हो गया, ठीक है, हमने प्रिंट कर दिया। तो सागर भाई ये कौन सी बड़ी बात है, आप एक वर्ड लिख रहे हो यहाँ ये आ रहा है। तो दोस्त मैं देखो तो सही किस में लिख रहा हूँ। तो ऐसे प्रिंट आप कुछ भी प्रिंट कर सकते हो। जैसे हेलो वर्ल्ड की जगह मैं अगर प्रिंट करूँ कि आ, हम हिंदी में आ जाते हैं, ये मेरा पहला पहला <laughs> प्यार है, आ, इसे रन करो, रन मेन, क्योंकि हमारी फाइल का नाम मेन है ना। देखो ये मेरा पहला पहला प्यार है, process, process finished with exit code zero, देखो हमारा ये प्रिंट हो गया। तो ये तो बेटे मजाक वाली बात रही, किसी चीज़ को प्रिंट करना है तो आप ऐसे प्रिंट कर सकते हो, लेकिन भाई हम यहाँ पर प्रिंट करने थोड़ी आए हैं, हम तो कोडिंग सीखने आए सागर भाई, ये टेक्स्ट थोड़ी प्रिंट करना है। सो कोडिंग सीखने से पहले हमें पाइथन में वेरिएबल्स के बारे में सीखना होगा। और अगर आपने मैथ्स पढ़ी है थोड़ी बहुत, अगर आपने स्कूल में थोड़ा बहुत मैथ्स में ध्यान दिया है, तो ये आपके लिए बहुत आसान वाला, होने वाला है भाई। देखो सो वेरिएबल कोई भी ऐसी यूनिट, कोई भी ऐसे हो सकता है जिसमें कोई भी वैल्यू हो। जैसे हम, मैं आपको साधारण भाषा में बताता हूँ, हमने मैथ्स में पढ़ा था ना कि एक्स की वैल्यू निकालो, तो एक्स की कोई फिक्स वैल्यू थोड़ी होती है। <laughs> मैं आपके एक्स बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड की बात नहीं कर रहा हूँ। एक्स मतलब एक्स, इसकी वैल्यू वन भी हो सकती है, टू भी हो सकती है, हंड्रेड हो सकती है, थाउजेंड हो सकती है, एक करोड़ भी हो सकती है। सो उसकी कोई फिक्स वैल्यू नहीं है। ऐसे ही पाइथन में अलग-अलग तरह के वेरिएबल्स होते हैं जिनकी वैल्यू हम असाइन करते हैं, या तो हम यूजर से इनपुट लेते हैं उसकी वैल्यू का। सो आज हम अलग-अलग टाइप के वेरिएबल्स के बारे में समझने वाले हैं। और कितने तरह के वेरिएबल्स होते हैं? मेनली गाइस तीन तरह के वेरिएबल्स होते हैं, और जो इंटीजर कैटेगरी होती है उसमें भी सब कैटेगरीज होती हैं, इसके बारे में समझेंगे।
जो सबसे पहला जो वेरिएबल होता है वो होता है स्ट्रिंग, उसको हम समझेंगे और एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको कोड करके दिखाने वाला हूं। जैसे कि हमारा पहला वेरिएबल है नेम, ठीक है, जिसकी वैल्यू हम देंगे आ, सागर, ठीक है। तो यहां पर जो आप देख रहे हैं नेम हमारा जो है वो एक वेरिएबल है जिसकी वैल्यू सागर है। क्या सागर एक नंबर है? नहीं। क्या सागर एक वर्ड है? हाँ। सो इसको सागर को हम मैथमेटिक ऑपरेशन नहीं कर सकते, ये एक स्ट्रिंग है। तो ये हमारा जो वेरिएबल टाइप हो गया वो हो गया एक स्ट्रिंग। ध्यान देना कि जो स्ट्रिंग है उसको ऐसे टिक टिक दो कॉमा के बीच में लिखते हैं। अब आप चाहें तो इसको सिंगल कॉमा के बीच में लिख सकते हैं, बट मेरा जो पहले जो एक्सपीरियंसेस हैं वो सी प्लस प्लस वगैरह के हैं, सो मेरा अलग अलग लैंग्वेज के हैं, तो मैं ऐसे ही लिखता हूँ, तो लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। अब जो पाइथन लैंग्वेज होती है वो केस सेंसिटिव होती है। इसका मतलब है कि आप स्मॉल की जगह अपर और अपर की जगह स्मॉल नहीं लिख सकते अगर आप कोड कर रहे हैं तो, ठीक है। तो हमने पहले वेरिएबल के बारे में समझा जो कि स्ट्रिंग होती है। अब ऐसा ज़रूरी नहीं है कि एक्स की वैल्यू या नेम की वैल्यू सागर ही हो। अब हम अब आते हैं अपने अगले वेरिएबल पर जो कि इंटीजर होने वाला है। सो, अगर हम यहाँ पर लिखें एज और इज इक्वल टू, तो हमारी जो एज जो हम जो इंटीजर लिखेंगे ना उसमें हमको ऐसे ऐसे कॉमा लगाने की जरूरत नहीं है ऊपर वाले एंटी ने, क्योंकि ये नंबर है, हम इसे नंबर के तौर पर लिख सकते हैं। मेरी एज सत्ताईस साल, मैं आप सत्ता दो सौ सतहत्तर नहीं सत्ताईस साल उम्र है, दो सौ सतहत्तर नहीं। सो ये जो मेरी एज है ये एक वेरिएबल है और इसकी वैल्यू सत्ताईस है क्योंकि मैं सत्ताईस साल का हूं। Simple as that. सो यहां पर हमने दो तरह के वेरिएबल समझे, पहला स्ट्रिंग, दूसरा इंटीजर। अब इंटीजर में भी गाइस दो तरह के इंटीजर होते हैं, एक तो zero one two three four number, और ऐसा भी तो हो सकता है कि कोई नंबर डेसिमल फॉर्म में हो, जैसे 20.1, 2.1। अब हम उस वेरिएबल को समझेंगे, तो यहां पर हम एंटर मारते हैं। अब एक और वेरिएबल देते हैं आई साइट, जैसे मेरी नज़र की मतलब रोशनी, तो आई साइट जो है वो एक वेरिएबल है। अब इसकी वैल्यू जो मैं दूंगा वो 2.1 दूंगा। अब जो जो 2.1 है वो फ्लोटिंग नंबर कहला कहलाता है, तो इसे हम शॉर्ट फॉर्म में फ्लोट भी कहते हैं। समझ गए आप? अब यहां पर हमने दो तरीके के वेरिएबल के बारे में समझा, पहला स्ट्रिंग, दूसरा इंटीजर। और इंटीजर में भी दो तरह के आते हैं, एक तो इंटीजर और नीचे नंबर में भी दो तरह के आते हैं, एक इंटीजर नीचे फ्लोट, नंबर दो तरह के होते हैं, राइट। अब जो तीसरा जो लास्ट है वो होता है बूलियन, जिसे बूल भी बोलते हैं। अब बूलियन मतलब होता है ट्रू फॉल्स, यस नो, मतलब या तो कोई चीज हो सकती है या तो नहीं हो सकती। जैसे कि क्या सागर स्मार्ट है, तो इसका आंसर होगा यस और नो।
क्या सागर एक लड़का है तो ट्रू या फॉल्स, कोई तीसरी चीज तो नहीं हो सकती ना, है ना, बीच का तो कुछ हो नहीं सकता, या तो है या तो नहीं है भाई, सिंपल एज दैट। सो यहां पर हम एक और नया वेरिएबल सेट करेंगे, आ, लिखेंगे उसका नाम इज इंडियन, तो लिखेंगे इज इंडियन। अब इसकी वैल्यू देंगे हम ट्रू। सो आप देख सकते हैं यहां पर ऑरेंज कलर से लिखा हुआ है। अब मैंने कहा था कि जो पाइथन लैंग्वेज है वो केस सेंसिटिव है। अगर मैं इस ट्रू के बड़े वाले टी को छोटा वाला कर दूं तो ये क्या काम करेगा? नहीं करेगा। देख सकते हो आप, रेड लाइन आ गई। <laughs> तो हम यहां पर बड़ा टी ही लिखेंगे। अब हमने जितने भी तरह के वेरिएबल्स होते हैं उनके बारे में सीख लिया, समझ गए आप मेरी बात। तो ये थे वेरिएबल्स, कितने कितने तरह के होते हैं, क्या क्या होते हैं, मैं आपको बताता हूँ। वेरिएबल्स कोई भी ऐसा हो सकता है जिस यूनिट हो सकती है जिसकी कोई फिक्स वैल्यू नहीं है, इसकी वैल्यू हम असाइन करते हैं। यहां पर मैंने सब वेरिएबल्स की वैल्यू असाइन की हुई है, ठीक है। तो जैसे नेम वेरिएबल की वैल्यू सागर, एज वेरिएबल की जो 27, आई साइट की टू, 2.1 और इज इंडियन, क्या वो इंडियन है, इस वेरिएबल की जो वैल्यू है वो है ट्रू, क्योंकि मैं इंडियन हूं। अब यहां पर आप चाहें तो किसी भी, किसी भी वेरिएबल को उसके नाम से कॉल कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल नीचे चलते हैं, जैसे कि मुझे प्रिंट कराना है सागर, ठीक है, तो मैं कैसे प्रिंट कराऊंगा? तो मैं जो कॉल करूंगा, मैं मतलब जिस वेरिएबल को कॉल करूंगा वो है नेम, नेम नाम के वेरिएबल को कॉल करूंगा। तो यहां पर अगर मैं प्रिंट करना चाहूं, मतलब देखो स्मॉल में लिखना है ना, प्रिंट, प्रिंट, और यहां पर हम स्ट्रिंग में लिखना चाहते हैं, सो पैरेंथेसिस में डालेंगे, ऐसे कॉमा डालेंगे दो। अब यहां पर मैं लिख दूंगा नेम। अब मैं इसको अगर एग्जीक्यूट करूंगा ना, जैसे अगर मैं इसको रन करूंगा, रन मेन, तो आप देख सकते हो ये नेम में आया क्योंकि स्ट्रिंग है, ठीक है। अगर हम यहां पर आ, सिर्फ नेम लिखते, ठीक है, और इसको हम रन कराते तो सागर आया। अब इस चीज को समझना है, जब हमने यहां पर ये डाला, मतलब ये हमने ये डाला, जैसे कि आप देख सकते हो ये और ये डाला, तो ये नेम क्यों हुआ, है ना। इसको हम रन करें तो ये नेम हुआ क्योंकि गाइज ये हमारे जो सिस्टम है इसने नेम को एज ए स्ट्रिंग लिया। समझे आप मेरी बात को? हमने इसको ये नहीं बताया कि हमें वेरिएबल प्रिंट कराना है, हमने बोला हमें स्ट्रिंग प्रिंट कराना है। सो कोई भी चीज अगर इन दोनों उसके बीच में आ जाती है तो वो स्ट्रिंग हो जाती है।
वो वेरिएबल नहीं होता। सो, हमारा जो सिस्टम है वो नेम को एज ए सेपरेट स्ट्रिंग ले रहा है। लेकिन अब हम इसको अगर हटा दें तो अब ये एक वेरिएबल हो गया, and that is our Sagar. समझे आप मेरी बात को? जो भी चीज इन दोनों एंटीनों के बीच में आ जाती है वो एक सिंपल टेक्स्ट हो जाता है, वो वेरिएबल वन नहीं रहता। उसको कॉल कर, तो हमें जब कॉल करना होगा तो हम विदाउट कॉमास करेंगे। अब हम इसको रन करेंगे तो यहां पर सागर प्रिंट हो गया। समझे इस टंग टोंग एंटीनों का क्या काम होता है, <laughs> एक सिंगल एंटीना भी रख सकते हैं। ठीक है, अब ये लेसन यहीं पे खत्म होता है। यहां पर हमने सीखा वेरिएबल्स के बारे में, अलग-अलग वेरिएबल्स के बारे में, स्ट्रिंग के बारे में, ठीक है, और बूलियन के बारे में। इंटीजर्स कितने तरह के होते हैं, ये इंटीजर होते हैं, बूलियन होता है, ये सब होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। अब हम इससे भी एडवांस चीज़ों में मिलेंगे अपने नेक्स्ट लेसन में। फिलहाल के लिए इतना ही गाइज। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना गाइज, बेल आइकन भी प्रेस कर लेना और डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना। Thank you so much and good bye.